नमस्कार दोस्तों, आप सभी के लिए एक शायरी है। मुझे डर नहीं गुमराही का, हर रास्ता तुझ तक जाता है। हैशटैग CTET. तो आप ये शायरी पढ़ भी सकते हैं, इसमें सबसे आखिरी लाइन लिखी हुई है। इस शायरी से पूरी जो आज की हमारी क्लास है जुड़ी हुई है। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो CTET DECEMBER 2024। इसमें मैं आपको टिप्स देता हूं, आपको पता होगा इसकी प्लेलिस्ट बन चुकी है और उन टिप्स से हम देखेंगे क्या-क्या हमारी कमी रह जाती है और आखिरी टाइम तक जो मैंने आपसे बोला है तैयारी से सफलता तक की यात्रा मेरे साथ। तो आखिरी टाइम में CTET में जो भी आपके लिए सफलता की यात्रा है, कैसे आप तैयारी से सफलता तक पहुंचेंगे, उसमें मैं आपके साथ बना रहूंगा। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। अब सबसे पहला सवाल, आखिरी 30 दिनों में क्या जरूरी है, इसके बारे में बात करेंगे हम। टारगेट हमारा 120 प्लस का स्कोर करना है, ये आप सभी को पता है। तो ये आज हमारी 3rd Class है टिप्स की, ठीक है। अब हम बात करेंगे आखिरी 30 दिनों में ऐसी क्या चीज जरूरी है जिसके बिना CTET को पास करना एक तरीके से नामुमकिन है। अगर आपने वो चीज ना करी तो CTET को पास करने में ये समझ लीजिए कि 1% चांस रह जाएगा आपके पास पास करने के लिए, और वो चीज आपने कर ली तो आपका 100% चांस है CTET को पास करने का, 100% गारंटी हो जाएगी। तो अगर आपको 100% गारंटी चाहिए तो उस बात को ध्यान रखेंगे जो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो में क्या ऐसा है जो हमें 30 दिनों में करना है और वो सबसे ज्यादा जरूरी है। अब बात ये आती है कि 30 दिनों में हर कोई ये चाहता है कि मैं ये भी पढ़ लूं, मैं वो भी पढ़ लूं, मैं हिंदी, इंग्लिश, मैथ और साइंस, एसएसटी, जो जो बच्चे पेपर देते हैं, जो जो उनका सिलेबस है CTET का, किसी का पेपर 2 में मैथ साइंस है तो किसी का एसएसटी है। अब उसमें लैंग्वेज सबकी है, हिंदी और इंग्लिश, उसकी पेडागोजी भी है, एसएसटी भी है, एसएसटी में उसकी पेडागोजी भी है, मैथ है अगर आपके पास तो मैथ की पेडागोजी, साइंस है तो साइंस की पेडागोजी। अब बच्चे क्या करते हैं कि जैसे ही पेपर पढ़ना स्टार्ट किया, CTET की जो तैयारी उनकी स्टार्ट की, उन्होंने उठाया सबसे पहले मैथ। अब मैथ पढ़ते पढ़ते सोच रहे हैं मेरा साइंस छूट रहा है, मेरी हिंदी छूट रही है, मेरी इंग्लिश छूट रही है। अगर आप ऐसा सोचेंगे तो ये आपको जो 30 दिनों में मैं आपको बताने वाला हूं, ये वही गलती है जो आप कर रहे हैं। अगर आप एक टाइम पर अगर कोई सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो उस सब्जेक्ट को पढ़ते टाइम आपको दूसरे के बारे में क्यों सोचना। जब तक आप उसको खत्म नहीं कर लेंगे तब तक आपको उस दूसरे सब्जेक्ट के बारे में या किसी और टॉपिक के बारे में नहीं सोचना चाहिए। आपको क्या करना है, जो चीज आपने उठा ली है उसको पहले खत्म करना है। जैसे कि हमने अभी शायरी बोली है आपके लिए कि मुझे डर नहीं गुमराही का, हर रास्ता तुझ तक जाता है। तो आपको गुमराही का डर क्यों, अगर आप जिस रास्ते पर चल रहे हैं वो रास्ता आपको मंजिल तक लेकर जा रहा है तो, तो आप हमेशा ऐसा रास्ता पकड़िए जो आपको आपकी मंजिल तक लेकर जाए। तो जैसे कि अगर आप सो रहे हैं तो सोते टाइम भी आपके दिमाग में क्या चलना चाहिए, CTET. अगर सो रहे हैं हम तो सोते टाइम भी क्या आना चाहिए, CTET. अब CTET आपके माइंड में चल रहा है तो यानी कि आप सो रहे हैं तब भी आप कहाँ जा रहे हैं, CTET के पास जा रहे हैं।
आप खाना खा रहे हैं तब भी आपके माइंड में क्या चलना चाहिए, CTET। यानी कि आप खाएं, पिएं, खेलें, कूदें, हर जगह आपके माइंड में चलना चाहिए CTET। तो आप जिस रास्ते पर भी जाएंगे तो आप कहाँ पहुंचेंगे, CTET के पास। अब ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, जब हम चौबीसों घंटे एक ही चीज के बारे में सोचते हैं तो उसके नए नए आइडिया और उसकी दिक्कतों से बाहर निकलने के लिए हर एक रास्ते हमको दिखने लग जाते हैं। जैसे कि CTET है, आपको CTET में क्या चीज कठिन लग रही है, क्या दिक्कत आ रही है, वो सब आपको समझ में तभी आएगी जब आप खुद से उसके बारे में सोचेंगे। आपकी प्रॉब्लम है तो उसको आप बहुत जल्दी पहचान जाएंगे अगर आप उसके बारे में बार बार सोचेंगे। अब मैं आपको बता रहा हूँ हर रास्ता तुझ तक जाता है, इसका मतलब आप इसी से मत जोड़िए कि सो रहे हैं, खा रहे हैं, खेल रहे हैं, कूद रहे हैं। अब बात आती है मेन पॉइंट पर। तो मेन पॉइंट ये है कि अगर आपने एक सब्जेक्ट उठा लिया cdp का, अगर आपने सब्जेक्ट उठा लिया एसएसटी का, तो जब तक आप एसएसटी के पूरे 40 क्वेश्चन कंटेंट वाले ना खत्म कर लें तब तक आपको कुछ और सोचना ही नहीं है कि और सब्जेक्ट क्या है। क्योंकि एसएसटी कर रहे हैं आप, ये भी CTET में आएगी, cdp कर रहे हैं आप, ये भी CTET में आएगी। अगर आप एसएसटी के अलावा फिर हिंदी और इंग्लिश करेंगे तो वो भी आपके CTET के एग्जाम में आएगी। और वो ऐसा नहीं है कि हिंदी के 30 नंबर जुड़ेंगे नहीं, एसएसटी के 40 नंबर जुड़ेंगे, तो आप पूरे ढाई घंटे चार घंटे जो आपको टाइम मिल रहा है उसमें सिर्फ एसएसटी पढ़ रहे हैं, नहीं, आपको हर एक सब्जेक्ट को टाइम देना है। उसकी पेडागोजी जरूर समझिए आप। जैसे हिंदी और इंग्लिश में मैंने आपको पहले भी बताया है कि इसमें आप क्या करते हैं कि जो सोचते हैं कि सिर्फ गद्यांश है वो तो आराम से हो जाएंगे हमारे 15 नंबर के, लेकिन बचे 15 नंबर आपके सब्जेक्ट पेडागोजी के वो भी तो आएंगे CTET में, वो भी जुड़ेंगे। और इन 15 नंबरों को पक्का करने के लिए आप जो पेडागोजी के 15 नंबर आएंगे हिंदी में और इंग्लिश में, उनको पक्का करने के लिए आपको क्या करना है, इसके जो पीवाईक्यू हुए हैं उनको ध्यान से पढ़ना है। उससे बाहर गारंटी है मेरी एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा। और आपने अगर ऐसे 15-15 करके आपने 10 दिन भी क्वेश्चन कर लिए तो आपके 150 क्वेश्चन हो गए हिंदी की पेडागोजी के और इंग्लिश की पेडागोजी के। एसएसटी में 20 क्वेश्चन पेडागोजी के आते हैं, cdp में 10 क्वेश्चन पेडागोजी के आते हैं। 15 नंबर का इसका कंटेंट बेस्ड होता है और 5 नंबर की इंक्लूसिव एजुकेशन यानी कि समावेशी शिक्षा होती है, प्लस के 10 नंबर इसकी पेडागोजी आती है cdp की, चाहे आप पेपर 1 दें चाहे आप पेपर 2 दें। अब बात करते हैं इसकी मैथ और साइंस की। तो मैथ और साइंस में भी ऐसा ही होता है। मैथ में 20 क्वेश्चन आएंगे आपके कंटेंट के, 10 आएंगे पेडागोजी के। साइंस में 20 क्वेश्चन आएंगे आपके कंटेंट के और 10 आएंगे आपके पेडागोजी के। इसी तरह से अगर आप ईवीएस की बात करेंगे तो ईवीएस में 15 क्वेश्चन आएंगे आपके कंटेंट के और 15 आएंगे आपके पेडागोजी के। ये ईवीएस सिर्फ और सिर्फ पीआरटी में आती है। और पीआरटी का मैथ लेंगे आप तो पीआरटी के मैथ में आपके 15 क्वेश्चन आएंगे कंटेंट के और 15 आएंगे पेडागोजी के। जबकि जूनियर में मैथ में क्वेश्चन 20 आते हैं और पेडागोजी के 10 आते हैं। ठीक है, ऐसे ही साइंस में क्वेश्चन 20 आएंगे और पेडागोजी के 10 क्वेश्चन आएंगे। तो ये जो पेडागोजी वाले क्वेश्चन है इनको भी आपको करना है, क्योंकि ये भी आपको कहाँ लेकर जाएंगे, CTET के पास ही लेकर जाएंगे।
आप सोचते हैं हमने मैथ कर लिया, साइंस कर लिया, जूनियर की क्लास से एनसीईआरटी की छह से आठ तक हमें सब आता है, तो आपके इतने नंबर कम कैसे रह जाते हैं? कहीं ना कहीं पर आपको कोई भी ढील नहीं देनी है। अगर आप ढील देंगे तो आप ये 120 प्लस के स्कोर तक नहीं पहुंच पाएंगे, आप वहीं रह जाएंगे 100 पर, 102 पर, और इधर पिचानवे, अठानवे या छियानवे, चौरानवे, बानवे, इतने नंबर पर रह जाएंगे। और अगर आपने कोई भी ढील नहीं दी तो आपके आराम से 120 प्लस आ जाएंगे। और ढील ना देने का मतलब क्या है, जो आपकी पेडागोजी है उसको तो अभी से स्टार्ट कर देना है आपको। इन 30 दिनों के अंदर अंदर आपको डेली हर एक सब्जेक्ट के पेडागोजी के जितने भी क्वेश्चन आने वाले हैं, जैसे सीडीपी में 10 आने वाले हैं, तो आज आप सीडीपी के 10 क्वेश्चन खत्म करिए पीवाईक्यू से। और पेडागोजी आपको कहीं और से पढ़नी नहीं है, पुराने जो पेपर हो चुके हैं उन्हीं से पढ़ने हैं आपको पेडागोजी के क्वेश्चन। और क्वेश्चन भी कहाँ से पढ़ने हैं, जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियोस में बता रखा है कि जो आपकी बुक है सॉल्व पेपर वाली, उसकी जो क्वेश्चनों की एक्सप्लेनेशन है उसको ध्यान से पढ़िए और क्वेश्चनों के आंसर को ध्यान से पढ़िए। खत्म आपकी पेडागोजी और पूरी की पूरी टेंशन खत्म। डेढ़ सौ में से आपकी पेडागोजी आती है सत्तर नंबर की, और जो प्राइमरी है उसमें तो आती है आपकी सत्तर नंबर की, और जो जूनियर है उसमें आती है आपकी साठ नंबर की। तो ऐसे करके आपकी जो टेंशन है पेडागोजी की वो यहीं से आधी खत्म हो गई। बचे तीस चालीस नंबर, वो आप यहाँ से कवर कर लेंगे। ये तो बात रही पास करने वाले की। अब जो बच्चा पूरी तरह से पेडागोजी पर मेहनत कर रहा है वो कंटेंट पर भी मेहनत करेगा, तो वो आराम से सत्तर यहाँ ले आया, पचास यहाँ पर आ जाएंगे, साठ यहाँ पर ले आया, साठ यहाँ पर आ जाएंगे, और इससे ज्यादा ही आएंगे। जब आप कोशिश करेंगे वन ट्वेंटी की तो आपके आराम से CTET जैसे एग्जाम में वन थर्टी भी आ जाएंगे। लेकिन ये ऐसा ही नहीं है कि जैसे हम कह रहे हैं वैसे आ जाएं, आपको जैसा जैसा मैं बता रहा हूँ ऐसा आप अगर कर पाते हैं तभी आ पाएंगे। ये आराम से कहने से नहीं, आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी इसके लिए। हम देखते हैं कि जैसे बहुत से लोग कहते हैं कि पत्थर से मूर्तियां बनती हैं, तो पत्थर से मूर्तियां कैसे बनती हैं, वो सब पत्थर को ही पता है कितना वो चोट सहता है अपने हथौड़े की, और जो बनाते हैं उसको उस, उन पर कैसी कैसी मशीनें होती हैं, उनसे उस पत्थरों को काट काट कर वो क्या बनाते हैं, मूर्ति बनाते हैं, तो वो इतनी चोट सहता है। ऐसे ही इस तरीके से आपको भी अपने आप को इन सारी रणनीतियों से तैयार करके, ये नहीं है हर एक किसी को पता है कि पढ़ना किसी को पसंद नहीं है, लेकिन जब आप पढ़ते हैं तब आपको इंटरेस्ट ऑटोमेटिक आने लग जाता है, और जब इंटरेस्ट आएगा तो आप अच्छे से कर पाएंगे ये सब। तो आपको क्या करना है, इन तीस दिनों में यही ध्यान रखना है कि जो आप कर रहे हैं उसको पहले खत्म करना है। कोई सा भी आप सब्जेक्ट उठाइए, ये नहीं है कि एक सब्जेक्ट हमने सीडीपी का उठा लिया, अब सोच रहे हैं एसएसटी की और हिंदी की और इंग्लिश की, सबकी टेंशन लेके बैठ गए एक ही बार में। नहीं, आपको एक सब्जेक्ट उठाना है, उसको अच्छे से खत्म करना है, जो भी उसका टॉपिक आपको खत्म करना है। अगर आप पुराना पेपर पढ़ रहे हैं, प्रीवियस ईयर पेपर, तो आप क्या करेंगे, तो आप पहले उसके तीस क्वेश्चन को अच्छे से करेंगे, ये नहीं है कि आप पुराना पेपर पढ़ रहे हो सीडीपी का, फिर आप सोच रहे हो कि अरे आगे एसएसटी बची अभी वो बचा, इससे हमारी एनर्जी वेस्ट होती है, ना तो हम फिर ये कर पाएंगे ना आगे वाला कर पाएंगे। इसलिए आपको इन तीस दिनों में ये चीज जरूर ध्यान रखनी है कि जो पहले आपने टॉपिक उठाया उसको अच्छे से खत्म करना है और फिर उसके बाद दूसरा करना है। यानी कि एक तरीके से आपके हाथ में जो टॉपिक आ गया उसको खत्म करना है, उसके अलावा दूसरे की टेंशन नहीं लेनी है, क्योंकि जो आप पढ़ रहे हो उसको खत्म करके भी आप कहाँ पहुंचोगे, CTET के पास पहुंचोगे। ठीक है, तो खत्म करते हैं आज की वीडियो हम इसी शायरी के साथ कि डर नहीं मुझे गुमराही का, हर रास्ता तुझ तक जाता है। इसी तरह से हम पढ़ेंगे और बिना टेंशन के पढ़ेंगे अच्छे से। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, धन्यवाद।